Geeta Gyan episode एक, श्रीमद् भगवद गीता का पहला अध्याय, अर्जुन का संशय। स्वागत है आपका हमारी नई सीरीज में जिसका नाम है गीता ज्ञान। मैं हूं के आर भादर का। हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि मनुष्य यदि चाहे तो असुरों से भी नीचे गिर सकता है और देवताओं से ऊपर उठ सकता है। यही कारण है कि श्रीमद् भगवद गीता जैसी रचना का ज्ञान प्राप्त कर मनुष्य परमात्मा तक की दूरी तय कर सकता है। गीता के इस दिव्य ज्ञान को समझना और जीवन में अपनाना ही हमारा प्रयास रहेगा। भगवद गीता का परिचय। भगवान श्री कृष्ण द्वारा महाभारत के युद्ध के दौरान अर्जुन को दिया गया ज्ञान श्रीमद् भगवद गीता कहलाता है। गीता में श्री कृष्ण ने धर्म, कर्म और योग का ऐसा गहन ज्ञान दिया है जो आज भी प्रासंगिक है। अर्जुन के मन में उठे विभिन्न प्रश्न और दुविधाएं हर मनुष्य की मानसिक यात्रा का प्रतीक हैं। धर्मक्षेत्र और कुरुक्षेत्र। भगवान श्री कृष्ण स्वयं कहते हैं कि शरीर ही धर्मक्षेत्र है। जब हम पापों और विकारों में फंसे होते हैं तो यह शरीर कुरुक्षेत्र बन जाता है, जहां लगातार अच्छे और बुरे विचारों के बीच संग्राम चलता रहता है। वहीं जब हम धर्म का पालन करते हैं और अच्छे गुणों को अपनाते हैं तो यही शरीर धर्मक्षेत्र बन जाता है। गीता में देवी संपदा और आसुरी संपदा का भी वर्णन है। पांडव देवी संपदा का प्रतीक हैं, जो कि पुण्य, भक्ति और सत्संग का मार्ग है। वहीं कौरव आसुरी संपदा का प्रतीक हैं, जो कि मोह, क्रोध और अज्ञानता से युक्त हैं। धृतराष्ट्र अज्ञानता का प्रतीक है, जो संसार के मोह में बंधा है, जबकि संजय संयम का प्रतीक है। संजय की दृष्टि के माध्यम से धृतराष्ट्र ने महाभारत का युद्ध देखा। अर्जुन की दुविधा। गीता के प्रथम अध्याय में अर्जुन अपने ही परिवार को युद्ध भूमि में देखकर विचलित हो जाता है। अर्जुन का मन मोह, करुणा और धर्म के नाम पर कर्तव्यों से भ्रमित हो जाता है। वह भगवान श्री कृष्ण से कहता है कि इस युद्ध में अपने ही परिजनों का वध करना उसे उचित नहीं लग रहा। उसे अपने कुल की रक्षा का विचार भी कचोटता है और वह धर्म और अधर्म की उलझनों में उलझ जाता है। इस प्रकार अर्जुन के मन में उठे संदेह को अर्जुन विषाद योग कहा गया है। भगवान श्री कृष्ण का मार्गदर्शन। अर्जुन जब श्री कृष्ण के चरणों में शरणागत होकर कहता है कि मैं आपका शिष्य हूं, मुझे मार्ग दिखाइए, तब भगवान श्री कृष्ण उसे ज्ञान देना प्रारंभ करते हैं। श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं कि यह युद्ध सिर्फ बाहरी संग्राम नहीं, बल्कि उसके अपने मन में चल रही भावनाओं और कमजोरियों से जूझने की यात्रा है। अर्जुन के मोह, भ्रम और अशांति को दूर करने के लिए श्री कृष्ण उसे गीता का दिव्य ज्ञान प्रदान करते हैं। शिखंडी और भीष्म। इस अध्याय में अन्य प्रतीकों का भी उल्लेख है, जैसे शिखंडी जो शिखासूत्र के त्याग का प्रतीक है। भीष्म भ्रम का प्रतीक हैं, जो व्यक्ति को मोह और संसार में फंसाए रखता है। जैसे ही शिखंडी असत्य के बंधनों का त्याग के माध्यम से भ्रम समाप्त होता है, व्यक्ति सत्य और ज्ञान की ओर उन्मुख हो सकता है।
गीता का प्रथम अध्याय अर्जुन की दुविधा का प्रतीक है, जो हर साधक के जीवन में आता है। जब हम परमात्मा की ओर अग्रसर होते हैं, तब हमें मोह, परिवार और समाज के बंधनों का त्याग करना कठिन लगता है। यही अर्जुन की स्थिति थी जब वह युद्ध भूमि में अपने ही परिवार के विरुद्ध खड़ा था। अर्जुन का संशय हमारे अंदर चलने वाली उन भावनाओं और विचारों का प्रतीक है जो किसी नए मार्ग पर चलने से पहले उठते हैं। श्री कृष्ण के द्वारा दिया गया गीता का ज्ञान हमें हर संकट से पार पाने की शक्ति देता है।